आज की जो रेसिपी है वो ख़ास उन लोगों के लिए है जो बैचलर हैं या फिर घर से दूर अकेले रहते हैं, खाना बनाने में दिक्कत होती है, तो आप इस आलू की भुजिया को बहुत आसान तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं। बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता है, मसाले होते नहीं हैं, तो बिना किसी ताम झाम के ये बन के तैयार हो जाता है। तो अभी तो मार्केट में नए वाले आलू आने लगे हैं, तो यहाँ पे मैंने चार मीडियम आकार के आलू लिए हैं। बस आलू को आप यहाँ पे धो लेंगे तो इसके ऊपर की जो स्किन होती है वो बहुत आसानी से हट जाती है, क्योंकि नए वाले आलू का जो छिलका होता है वो बहुत पतला सा होता है। तो यहाँ पे बस आलू को काटते समय आपको ध्यान देना है कि बहुत ज़्यादा आपको पतला नहीं काटना है, हल्का सा इसे मोटा रखना है। चाहे तो यहाँ पे आप इसे फ्रेंच फ्राई शेप में भी काट सकते हैं, लेकिन अब कई लोगों को क्या होता है ना, फ्रेंच फ्राई शेप में काटने में दिक्कत होती है, तो इसे मैंने नॉर्मल ही काट लिया है। आलू को काटने के बाद यहाँ पे हम एक दूसरे बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। आलू को हमने पहले से धो के लिया है, लेकिन एक बार हम इसे और धोएंगे क्योंकि नए वाले आलू में मिट्टी काफ़ी होती है, तो अगर नहीं धोएंगे तो आलू में किनकिनाहट रह जाएगी। तो आज मैं आलू और प्याज की भुजिया बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने दो मीडियम आकार का प्याज ले लिया है। प्याज वाली जो ये भुजिया है नए वाले आलू के साथ आप बना के देखिएगा, मतलब इतनी अच्छी टेस्टी और चटपटी बन के तैयार होती है। प्याज को छील के मैंने धो लिया था और इसके जो गांठ वाला हिस्सा है उसे हम हटा देंगे। उसके बाद लंबे आकार में इसे आपको बारीक बारीक काट लेना है। अब आपको क्या करना है कि प्याज को हाथ से मसल देना है, तो प्याज के जो एक एक लच्छे होते हैं ना वो अलग हो जाते हैं। और देखिए आलू को धो के इस तरीके से आप किसी छन्नी में रख देंगे ना तो जितना पानी होता है वो निकल जाता है और जो भुजिया है वो टूटती नहीं है। गैस ऑन करके कढ़ाई रख लेंगे और यहाँ पे हम डालेंगे सरसों का तेल। और हाँ देखिए आलू की भुजिया जो है वो तेल में ही पकता है, तो यहाँ पे आपको थोड़े से ज़्यादा तेल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब आधा चम्मच आप जीरा तड़के में डाल दीजिए। पाँच से छः सूखी लाल मिर्ची को बीच से तोड़ के डाल दीजिए। मिर्ची यहाँ पे आप अपने तीखे के अनुसार भी डाल सकते हैं। जब तेल में मिर्ची थोड़ा सा पक जाए उसके बाद आप यहाँ पे कटा हुआ प्याज डालिए। गैस का आंच तेज करके थोड़ा सा इसे पका लीजिए ताकि प्याज जो है वो थोड़ी सी नरम हो जाए। आलू भुजिया की मैंने और भी ढेर सारी रेसिपी अपने चैनल पे डाल रखी हैं, बहुत सारे लोगों ने उसे ट्राई किया। कुछ लोगों के सामने समस्या ये आई कि आलू की जब भुजिया बनाते हैं तो आलू टूट जाता है। तो अगर आप इन छोटी छोटी बातों का ध्यान दे के बनाएंगे ना तो मेरी गारंटी है कि आलू आपके बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे और आपकी भुजिया जो है वो बहुत टेस्टी बन के तैयार होगी। तो प्याज देखिए पहले से थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है, सुनहरा नहीं करना है। जैसे ही हल्का सा सॉफ्ट हो जाए आप यहाँ पे आलू डाल दीजिए। तो देखिए जब हम आलू डालते हैं तो कई बार पानी के साथ जो आलू डाल देते हैं उसकी वजह से आलू बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं और आलू टूटने लगते हैं। तो किसी भी छन्नी में छान के रखेंगे, बिल्कुल भी पानी नहीं होगा, तो आलू आपके बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। गैस का आंच मीडियम से हाई के बीच में रखेंगे, ढक के बस दो मिनट तक इसे पकने के लिए छोड़ देंगे।
दो मिनट बाद यहाँ पे आप कढ़ाई का ढक्कन हटा के एक बार और इसे चला लें और गैस का आंच मीडियम करके थोड़ी देर आप इसे बिना ढके पकाएं। अब यहाँ पे जो आलू हैं वो पचास परसेंट तक पक गए हैं। हल्का हल्का इसके ऊपर एक सुनहरा लेयर आ गया है। अब हम यहाँ पे गैस का आंच धीमा कर देंगे और डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। मैंने यहाँ पे एक छोटा चम्मच नमक डाला है। इसी के साथ आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, या हल्दी आपको उतना डालना है जितने में सब्जी हमारी पीली हो जाए। और बस अब आपको सभी चीज़ों को मिक्स करके थोड़ी देर इसे पका लेना है। आलू की भुजिया में मसालों की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, ये ऐसे ही खाने में बहुत टेस्टी लगता है। हमारे गांव में तो मतलब आलू प्याज की जब भुजिया बनती है, पराठे के साथ जब सर्व करते हैं तो मतलब इतना ये टेस्टी होता है कि हम एक की जगह तीन तीन पराठे खा लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए आलू अच्छे से पक गए हैं। कई लोग जैसे ही आलू पक जाता है गैस बंद करके भुजिया सर्व कर देते हैं, लेकिन थोड़ी देर अगर आप इसे और पका लेंगे ना तो आलू के अंदर बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है और जो आलू की भुजिया है ना उसका स्वाद काफ़ी बढ़ जाता है। मतलब ऐसा नहीं लगता है कि आलू में बस नमक नमक लग रहा है, एक अपना ही भुजिया का फ्लेवर आता है इसके अंदर। तो देखिए यहाँ पे हमारी जो आलू की भुजिया है वो बनके तैयार हो गई है। और कई सारे लोग कमेंट करके मुझे ये बोलते हैं कि भुजिया में इतना सारा तेल है। देखिए भुजिया जो है वो तेल में ही पकता है, अगर आप इसमें पानी डाल देंगे तो वो स्वाद ही नहीं आएगा। तो जब भी मैं भुजिया बनाती हूँ ना तो क्या करती हूँ कि भुजिया को कढ़ाई के एक कॉर्नर पे कर देती हूँ और जितना एक्स्ट्रा तेल होता है कढ़ाई की दूसरी तरफ निकल जाता है। ये देखिए, इस तेल का इस्तेमाल आप दोबारा से जब कोई भी सब्जी बनाएं उसमें कर सकते हैं। इस आलू प्याज की भुजिया को चाहे तो आप नाश्ते में बनाइए, बच्चों के लंच में पैक करिए या फिर चाहे तो टिफ़िन में पैक करके ऑफिस लेकर जाइए। रेसिपी पसंद आए तो फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। और जब कभी मेरा भी खाना बनाने का मन नहीं होता है तो मैं फटाफट से इस आलू प्याज की भुजिया को बना देती हूँ, क्योंकि ये काफ़ी टेस्टी होता है और मेरे घर में सभी को बहुत पसंद है। तो ये हमारा सुबह का गर्मा गर्म नाश्ता बनके तैयार है। उम्मीद करती हूँ कि आपको भी रेसिपी पसंद आई हो। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।